गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स देखिए आज की क्लास में हम भक्ति आंदोलन के प्रभावों की चर्चा करेंगे। और इससे पहले कि हम प्रभावों की चर्चा करें, मैं आपको कुछ भक्ति संतों के नाम, कुछ भक्ति संतों के जिस एरिया से वो आते थे उनके वैसे मैं आपको ब्रीफ में बताना चाहूँ, by chance objective type questions में ये पूछ लिया जाए तो आप इसमें बता सकते हैं। जैसे अगर हम दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में शंकर शंकराचार्य जी थे, रामानुजाचार्य थे, नामदेव थे, ठीक है, और तुकाराम थे, नामदेव तुकाराम। उत्तरी भारत की अगर हम बात करें तो उसमें जयदेव थे और चैतन्य महाप्रभु। जयदेव जो थे ना ये बंगाल से ही थे। इन्होंने गीत गोविंद नामक एक ग्रंथ की रचना की थी विच बिकेम वेरी पॉपुलर। और चैतन्य महाप्रभु भी बंगाल से थे और ये जो है ना कृष्ण भक्ति में बहुत लीन हो जाते थे। कहते हैं कि ऐसे ही पेड़ों पर बस ऐसे ही चढ़ के और इधर उधर कृष्ण को ढूंढते रहते थे। और चैतन्य महाप्रभु ने ही कीर्तन की जो प्रथा है वो आरंभ की थी। ये आपको ध्यान रखना होगा। अगर कोई आपसे पूछ ले कि कीर्तन की प्रथा भक्ति आंदोलन में किसने शुरुआत की थी तो इसका उत्तर होगा चैतन्य महाप्रभु, जो कि बंगाल से थे। ठीक है। इसी तरह से उत्तरी भारत के संतों की अगर हम बात करें तो उसमें रामानंद जो है बहुत प्रसिद्ध संत थे। और रामानंद के शिष्य थे कबीर। आप जानते हैं कबीर के बारे में कि इनको जो इनका जो पालन पोषण हुआ था वो एक मुस्लिम परिवार में हुआ था और जो इनका जन्म हुआ था वो कहते हैं कि ये ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ था, यानी वो हिंदू थे, उनका पालन पोषण मुस्लिम परिवार में हुआ था। और जब उनकी मृत्यु हुई थी तो हिंदू कहने लगे कि हम अपने जो है रीति रिवाज से दफनाएंगे, उसका अंतिम संस्कार करेंगे, और मुसलमान जो है वो कहने लगे कि हम अपने हिसाब से करेंगे। तो इस प्रकार की बात। और मीराबाई के बारे में तो आप जानते हैं, वो अनन्य जो है कृष्ण भक्त थी और वो कहती थी कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोय, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोए। तो वो एक तारा लेकर, एक वाद्य यंत्र लेकर जो है अपने पदों का जो है बहुत ही सुंदर गान किया करती थी। ये रचनाएं सब ना ब्रज भाषा में है। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं गुरु नानक देव जी की, जिनका जन्म जो पंजाब में चौदह सौ उनहत्तर में तलवंडी नामक स्थान में हु, हुआ था और आज ये तलवंडी जो है पाकिस्तान में है, ननकाना साहिब के नाम से इसको जाना जाता है। और इन्होंने भी जो अपने प्रवचन वगैरह थे वो सब गुरमुखी लिपि यानी पंजाबी जो भाषा थी वो उसमें दिया। और इनका जो गुरु नानक देव जी ने जो सिख धर्म की स्थापना की, उसके पश्चात जो है दस गुरु हुए और दस गुरुओं के बाद फिर गुरु परंपरा समाप्त हो गई और उसके बाद जो आदि ग्रंथ जो होता था ना, उसी को गुरु स्वीकार कर लिया गया था। तो ये मैंने आपको ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दे दिया जो प्रसिद्ध सूफी संत रहे। इसमें कुछ निर्गुण थे, कुछ सगुण थे। निर्गुण जो परंपरा थी जिसमें ईश्वर का आकार नहीं माना जाता था, उसमें कबीर, नानक, नामदेव थे। कबीर, गुरु नानक और नामदेव। और जो सगुण परंपरा के जो प्रवर्तक थे, उनमें रामानंद, रामानुज चैतन्य महाप्रभु और मीराबाई थे। तो ये जो है ब्रीफ इंट्रोडक्शन है प्रसिद्ध भक्ति संतों का। अब हम बात करते हैं कि भक्ति आंदोलन के क्या प्रभाव पड़े भारत में। तो देखिए, ये जो लहर थी भक्ति की, ये उत्तरी और दक्षिणी भारत में बहुत ज़ोरों से चली और इसने भारत के हर एक पहलू को प्रभावित किया, चाहे वो राजनीतिक जीवन हो, सामाजिक जीवन हो, धार्मिक या संस्कृति को प्रभावित किया। तो सबसे पहले हम लेंगे राजनीतिक प्रभाव क्या पड़े। देखिए, इस भक्ति आंदोलन के राजनीतिक प्रभाव भी पड़े कि जो ऐसे बहुत से शासक थे इस भक्ति आंदोलन के कारण उन्होंने धार्मिक सहनशीलता की नीति अपनाई। जैसे हम अकबर महान की बात करें तो अकबर ने तो जो धार्मिक सहनशीलता की नीति अपनाई थी, जो उसने सुलह कुल की नीति के बारे में जो बात की थी, वो वास्तव में भक्ति आंदोलन की ही प्रेरणा थी। भक्ति और सूफी दोनों आंदोलन की, लेकिन भक्ति आंदोलन का भी इसमें इम्पोर्टेंट रोल था। और इसके परिणाम स्वरूप अकबर ने हिंदुओं के साथ समानता का व्यवहार किया, उनको उच्च पदों पर नियुक्त किया, उनको धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण ये आंदोलन था, भक्ति आंदोलन। भक्ति आंदोलन ने उस समय के जो का जो विचार था उसे परिवर्तित कर दिया। हम देखो, हम बात कर रहे हैं पंद्रहवीं सोलहवीं सदी की, और अकबर जो है सोलहवीं सदी का शासक था। तो नेचुरली जो उस समय जो हवा चल रही थी, जिस तरह की सहनशीलता की हवा चल रही थी, तो उसमें जो है अकबर को अकबर को प्रभावित किया इस सहनशीलता की हवा ने। और उसने फिर राजपूतों के साथ जो है मैत्रीपूर्ण संबंध और वैवाहिक संबंध स्थापित किए। उसके पीछे एक ये बहुत बड़ा कारण था। इसके बाद दूसरा जो राजनीतिक प्रभाव है वो ये है कि उत्तर भारत में सिख राज्य का उदय हुआ और दक्षिण भारत में मराठा राज्य का उदय हुआ। आपने देखा, देखिए भक्ति आंदोलन के संत, यानी भक्ति आंदोलन के जो संत गुरु नानक देव जी थे, उन्होंने सिख धर्म के एक नए धर्म की स्थापना की और धीरे धीरे कालांतर में ये एक राज्य में परिवर्तित हो गया। इसी तरह से मराठा में, कालांतर में मराठा में भी जो नामदेव तुकाराम जैसे संतों के कारण मराठा राज्य का फिर एक अलग अस्तित्व आया था। अगर हम पंजाब की बात करें तो आप ये देखिए कि पंजाब में गुरुओं के बाद फिर बंदा बहादुर और अंततः महाराजा रंजीत सिंह। तो ये सिख धर्म के कारण ही तो हुए ना ये महाराजा रंजीत सिंह वगैरह। तो एक अलग राज्य की स्थापना हुई तो ये राजनीतिक प्रभाव था। इसी तरह से मराठा मराठा शक्ति देखो कितने आगे आने वाले समय में कितनी महत्वपूर्ण शक्ति बन गई थी। इस भक्ति आंदोलन के सामाजिक प्रभाव भी बहुत महत्वपूर्ण थे। एक तो हिंदू मुस्लिम संप्रदायों में एकता स्थापित हुई। आपस में भाईचारे की भावना को इसने बल दिया। कबीर, गुरु नानक, फरीद, बाबा फरीद ऐसे भक्ति आंदोलन संत थे, भक्ति और सूफी संत थे, जिन्होंने जो कि हिंदू मुसलमानों को एक ही मानते थे। देखिए, ये पैरेलल मूवमेंट था मतलब भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन इकट्ठे चला। तो इसने ये बताया भक्ति आंदोलन ने कि ईश्वर, ये सब लोग जो है एक ही ईश्वर की संतान है, हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं। और आपने देखा कि अकबर ने किस तरह से बिना भेदभाव के हिंदुओं को अपने दरबार में स्थान दिया। तो ये सब भक्ति आंदोलन का ही प्रभाव है कि हिंदू मुस्लिम एकता जो है स्थापित हुई। और देखिए, निम्न जातियों का उत्थान हुआ। जो लोअर कास्ट थी वो कितने मतलब पिछड़े हुए थे, उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था, उनको कोई धर्म दिखाई नहीं दे रहा था, उनको कोई मत ऐसा नज़र नहीं आ रहा था, उनको वेद पढ़ने की मनाही थी, उन्हें मंदिरों में प्रवेश की मनाही थी। तो इन सब चीज़ों में सुधार हुआ। भक्ति आंदोलन के प्रवर्तकों ने जाति प्रथा पर कुठाराघात किया। और एक जो और सामाजिक प्रभाव जो महत्वपूर्ण था वो ये था कि समाज सेवा की भावना उत्पन्न हुई। भाई साधुओं, संतों की, गरीब लोगों की, अपाहिजों की सहायता करने की शिक्षा जो इन लोगों ने दी कि दीन दुखियों की सहायता करनी चाहिए। और इस आंदोलन के नेता खुद भी लोगों को, लोगों की बहुत सहायता किया करते थे, जो उनसे हो पाता था वो किया करते थे। और इन्हीं से प्रेरित होकर फिर आगे आने वाले समय में बहुत से विद्यालयों, मदरसों, अस्पतालों, धर्मशालाओं का, अनाथालयों का निर्माण करवाया गया। तो धीरे धीरे जो उच्च वर्ग के लोग थे वो फिर इन संस्थाओं में समय समय पर अपने अनुदान जो है प्रदान किया करते थे, उनको डोनेशंस दिया करते थे। भक्ति आंदोलन के धार्मिक प्रभाव भी पड़े। एक तो हिंदू धर्म में सुधार हुआ, जो व्यर्थ के रीति रिवाज थे, जो धार्मिक कर्मकांड थे, अब लोगों का रुझान इनकी तरफ़ धीरे धीरे कम होने लगा। और अब जो सुधारकों ने जो बातें कही, जिस तरह से तर्क की कसौटी पर परखने का प्रयास किया इन जो भक्ति आंदोलन के सिद्धांत थे तो जो हिंदू धर्म के सिद्धांत थे, उनको तर्क की कसौटी पर परखने का प्रयास किया। तो निश्चित रूप से ये पुनः लोकप्रिय हो गया लोगों में। इसमें बुराइयाँ जो है, बुराइयों में कमी आ गई तो लोग फिर इसे अपने धर्म में उनकी आस्था पुनः स्थापित हो गई। अच्छा फिर धीरे धीरे ब्राह्मणों के प्रभुत्व में भी कमी आई। ये ब्राह्मणों के प्रभुत्व के कारण ही आप देखो कि तरह तरह के रीति रिवाज, कर्मकांड अपनाए जाते थे। तो जब भक्ति आंदोलन के प्रवर्तकों ने समानता पर बल दिया कि कोई जातिवादी नहीं है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र सब एक समान है तो धीरे धीरे ब्राह्मणों के प्रभुत्व में कमी आई और जो उन्होंने जाति प्रथा का जो जाल बिछा रखा था और मूर्ति पूजा, यज्ञ बलि जिसमें उनको फ़ायदा होता था, अब वो धीरे धीरे कम होने लगा। इस जो भक्ति आंदोलन है, इसका एक प्रभाव ये भी पड़ा कि बौद्ध धर्म का पतन हुआ। अब लोगों को दूसरे धर्म में जाने की ज़रूरत नहीं रह गई थी। अपने धर्म में उनको पुनः आस्था जागृत हो गई थी। और वैसे भी आप देखिए कि तुर्क आक्रमण के कारण तुर्क आक्रमण के दौरान हिंदुओं पर तो अत्याचार हुए ही, लेकिन साथ साथ बौद्धों पर भी अत्याचार हुए। लाखों की संख्या में बौद्धों को मार दिया गया, उनके विहार नष्ट कर दिए गए। तो एक ये भी कारण था कि बौद्ध धर्म के पतन का मतलब भक्ति आंदोलन के दौरान। और इस्लाम के प्रचार में कमी आई। देखिए, इस्लाम एक प्रचारक धर्म और उसका एक उद्देश्य ये था कि भारत में आके जो है, भारत में क्या संपूर्ण जगत में इस्लाम को का प्रचार करना, उसको फैलाना। तो अब ये अपने उद्देश्य में इतना सफल नहीं रहा भारत में, क्योंकि भारत में भक्ति आंदोलन के कारण हिंदू धर्म में सुधार होना शुरू हुआ और लोगों में अब जैसे मुस्लिम आक्रमणकारी भी भारतीयों को जो पहले मुसलमान बना देते थे, लेकिन अब धार्मिक आंदोलन के प्रचारकों ने बताया है कि ईश्वर और अल्लाह परमात्मा के ही अलग अलग नाम हैं। उन्होंने इस्लाम की कट्टरता का विरोध किया। तो इससे क्या हुआ कि इस्लाम की धर्म की जो गति थी वो कम हो गई और लोगों का हिंदू धर्म में विश्वास पुनः जागृत हो गया। एक धार्मिक प्रभाव ये भी हुआ कि पंजाब में सिख धर्म का उदय हुआ। गुरु नानक देव जी ने अपनी शिक्षाओं के माध्यम से समाज को ज्ञान की रोशनी दिखलाई। आगे चलकर सिख धर्म का उत्थान हुआ और आज ये एक बहुत ही फलता फूलता धर्म है।
गुरु नानक देव जी के पश्चात जो नौ सिख गुरु हुए, उन्होंने सिख धर्म को ऊंचाइयों तक पहुँचाया और अंततः सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में सिख धर्म एक स्वतंत्र धर्म के रूप में सामने आया। तो ये इसके धार्मिक प्रभाव थे और अंततः हम लेंगे सांस्कृतिक प्रभाव। तो देखिए, एक तो बहुत बड़ा जो इसका सांस्कृतिक प्रभाव ये पड़ा कि साहित्य की रचना हुई, साहित्य का बहुत विकास हुआ। जितने भी ये जो भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे, नामदेव, तुकाराम, चैतन्य महाप्रभु, मीराबाई, कबीरदास, गुरु नानक देव जी, इन्होंने अपनी अपनी भाषा में अपने अपने शिक्षाओं का प्रचार प्रसार किया लोगों में। तो जब अपनी अपनी भाषाएँ लिखी जाएँगी, जब अस्तित्व में आएँगी, जब उनके लेख या दोहे अस्तित्व में आएँगे, तो एक बहुत बड़ा साहित्य की रचना हुई। और कबीरदास जी का साहित्य तो आप पढ़ते ही हैं, भक्ति काल जो आप पढ़ते हैं हिंदी में, कबीरदास जी के दोहे पढ़ते हैं, रामानंद जी के दोहे पढ़ते हैं, मीराबाई के बारे में आप पढ़ते हैं। तो बहुत साहित्य का विकास हुआ। जैसे जयदेव की बात मैं कर रहा था, जयदेव ने गीत गोविंद नामक ग्रंथ की रचना की, सूरदास ने सुरसागर नामक ग्रंथ की रचना की, कबीर, संत कबीर की जो रचना है वो बीजक आप जानते हैं, it's very popular. Dnyaneshwar ने ज्ञानेश्वरी नामक ग्रंथ की रचना की और बाद में देखिए तुलसीदास, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की। लगभग तुलसीदास का जो टाइम है वो मेरे ख्याल अकबर से थोड़ा सा पहले का है, पंद्रह सौ चालीस के आसपास। और सिख जो संप्रदाय था उसमें भी ग्रंथों की रचना हुई, तो जैसे आदि ग्रंथ की रचना। तो ये जो साहित्य है ये भारत की अमूल्य धरोहर माना जाता है। साहित्य का बहुत विकास हुआ और वो खासकर प्रांतीय भाषाओं का विकास हुआ। जैसे बंगाल में चैतन्य महाप्रभु, जयदेव, तो इसी तरह से महाराष्ट्र में नामदेव, तुकाराम, तो मराठी लिखी गई, मराठी में साहित्य की रचना हुई और साथ ही साथ कला का भी विकास हुआ। भारतीय कला भी प्रभावित हुई भक्ति आंदोलन की वजह से। इस काल में हिंदू मुस्लिम कला का सम्मिश्रण हुआ। पहली बार जो स्थापत्य कला और मूर्ति कला के क्षेत्र में हिंदू और मुसलमानों, मुसलमान कारीगरों ने मिलकर कार्य किया। ठीक है, मुसलमानों ने मंदिरों को तोड़कर मस्जिदों का निर्माण किया, लेकिन उनकी मस्जिद में भी हिंदुओं का, हिंदुओं की कला की जो छाप है वो नज़र आती है।
मुग़लों ने भी बहुत से भवनों का निर्माण करवाया और उसे पशु पक्षियों से, फूल पत्तों से सुसज्जित करवाया। इसके अलावा संगीत कला और चित्रकला का भी विकास हुआ। संगीत कला तो ऐसे ना, भक्ति तो आप समझते हैं कि उसमें म्यूज़िक की जो परंपरा है, वो जो है इसी से शुरुआत हुई। बहुत से भजन वगैरह जो है बनाए गए इस काल में, संगीत कला का विकास हुआ। चित्रकला का भी विकास हुआ, इसमें भी हिंदू और मुस्लिम छाप मतलब दोनों की छाप नज़र आती है। तो इस प्रकार से भारतीय समाज के, भारतीय राजनीति के भारतीय धर्म के हर एक पक्ष को इसने, इवन राजनीति को इसने प्रभावित किया। तो ये पूरा जो टॉपिक है, ये भक्ति आंदोलन पर है, ये आप इसको अच्छी तरह से तैयार कर लें। मुझे ऐसी आशा है कि ये क्वेश्चन ज़रूर आएगा पेपर में। Thank you.